वेल, जब भी बुल मार्केट चलता है मार्केट में आ जाते हैं नए नए आईपीओस। वेल, इस हफ्ते भी आपको मिलने वाले हैं तीन आईपीओस और ये आईपीओस आ गए हैं आपसे पैसा लेने। अब यहां पर पीछे आप देख रहे हो एक IPO आ चुका है, jana Small Finance Bank का IPO, जो आपसे लेने आया है 570 करोड़ रुपए। अब देने का या नहीं देने का ये आपको समझ आ जाएगा अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे। सबसे पहले जो लोग IPO में अप्लाई करना चाहते हैं वो क्यों करना चाहते हैं? लिस्टिंग गेन के लिए। तो क्या इस IPO में बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन है लिस्टिंग गेन की? आंसर है नहीं। अगर इस वक्त मैं ग्रे मार्केट प्रीमियम को देखूं, जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, आज पहला दिन था और पहले दिन ग्रे मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा हलचल नहीं है, सिर्फ 17% का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। मतलब अगर आप अपर प्राइस बैंड देखोगे इस IPO का तो 414 रुपए के ऊपर ग्रे मार्केट में लोग सिर्फ 70 रुपए एक्स्ट्रा देने के लिए रेडी हैं इस IPO के लिए। तो अगर आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम कभी दिखता है 50% से ऊपर का तो, तो आप एक्सपेक्टेशन रख सकते हो कि अच्छा लिस्टिंग गेन मिल सकता है। बट ये इतना बुरा IPO नहीं है क्योंकि अभी हम बहुत सारी चीजें समझने वाले हैं। तो ग्रे मार्केट प्रीमियम को देखते हुए ये तो समझ आ रहा है कि ऐसा नहीं होने वाला कि आपका पैसा डबल हो जाएगा। हो सकता है कि आपको लिस्टिंग गेन्स मिल जाए, बट कितने मिलेंगे ये और भी चीजों के ऊपर डिपेंड होगा। अब उसमें एक और फैक्टर आ जाता है कि इसमें सब्सक्रिप्शन क्या आ रहा है। तो मैं आपको बोलूंगा कि आप लास्ट डे पर अप्लाई कीजिएगा सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखते हुए। ऑल्दो रिटेल कैटेगरी के अंदर और एचएनआई कैटेगरी के अंदर जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं सब्सक्रिप्शन 100% कंप्लीट हो चुका है, मतलब सब्सक्रिप्शन आ चुका है और यहां पर सिर्फ क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स के अंदर अभी अंडर सब्सक्रिप्शन दिख रहा है। तो आपको पता है कि जब भी IPO आता है अलग-अलग कैटेगरीज होती हैं, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स की अलग कैटेगरी होती है, एचएनआई की अलग कैटेगरी होती है और इसी तरीके से रिटेल की एक अलग कैटेगरी होती है। तो रिटेल के अंदर सब्सक्रिप्शन आ चुका है, बट अगर आपको तीसरे दिन दिखता है कि सब्सक्रिप्शन 4 गुना 5 गुना से ऊपर है तो आप डेफिनेटली मन बना सकते हो IPO में अप्लाई करने के लिए। हो सकता है आपको लिस्टिंग गेन के चांसेस अच्छे दिख जाए। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ चीजें हैं जो आपको समझनी जरूरी है। 2006 से ये कंपनी एज एन एनबीएफसी चल रही है, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन के हिसाब से ये कंपनी ऑपरेट कर रही थी। अब 2019 में इन्हें कमर्शियल बैंक का लाइसेंस मिलता है, तो 2019 से एज अ कमर्शियल बैंक ये ऑपरेट कर रहे हैं। अब ये saving account, current account, fixed deposit, recurring deposit, आप ये सब इन बैंक के साथ तो कर ही सकते हो। इसके साथ साथ बैंक्स प्रोवाइड करता है लोन्स। अब यहां पर क्योंकि ये एक स्मॉल फाइनेंस बैंक है तो ये ऐसे कस्टमर्स को लोन प्रोवाइड करते हैं जो कि ऐसे लोग हैं जिनकी इनकम बहुत कम है। इनकम कम होने की वजह से इंटरेस्ट रेट ज्यादा तो आप चार्ज कर सकते हो, बट वहां पर ये अनसिक्योर्ड लोन्स भी देते हैं, तो ये एक रिस्क है इस बैंक के साथ एसोसिएटेड। तो ये आपको समझना जरूरी है। अब हम कुछ चीजें और भी डिस्कस करते हैं।
देखिए, बैंक के ऊपर आप पैसा लगा रहे हो, स्मॉल फाइनेंस बैंक जरूर है, बट बैंक के अंदर इंपॉर्टेंट क्या होता है, उसका एनपीए कितना चल रहा है, उसके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कितने और कितने परसेंटेज में है। तो ग्रॉस एनपीएस बैंक का है 2.44% का, but net NPA non performing assets अगर हम नेट देखें तो 0.87% का इसका नेट एनपीए है, जो कि बहुत ज्यादा नहीं है इस कैटेगरी के अंदर, स्मॉल फाइनेंस बैंक्स की कैटेगरी के अंदर बहुत ज्यादा नहीं है एज ऑफ सितंबर 2023। अब इनके पास 771 बैंकिंग आउटलेट्स हैं और रूरल के अंदर 278 इनके आउटलेट्स हैं। अब डिपॉजिट साइज के अकॉर्डिंग अगर हम देखें इस बैंक को तो ये टॉप 4 प्लेयर्स के अंदर आ रहा है। इनके डिपॉजिट ग्रोथ भी अगर हम देखें 15.16% से इनकी सीएजीआर आ रही है, मतलब कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट जो है वो 15% से ऊपर का डिपॉजिट ग्रोथ का 2021 से हम 23 के अगर बीच में देख रहे हैं तो, तो इनका डिपॉजिट साइज बढ़ता जा रहा है। अब ऐसा कमर्शियल बैंक इन्होंने 2019 में ऑपरेट किया तो डेटा हमारे पास लिमिटेड है, बट अगर हम financials की तरफ देखें, ये मैं आपको डेफिनेटली भी बात करने वाले हैं और भी चीजों के ऊपर, 2021, 22 और 23 के अंदर रेवेन्यू 2721 करोड़ था, 2022 के अंदर 3062 करोड़ हो गया और 2023 के अंदर 3700 करोड़ का रेवेन्यू पहुंच गया। एसेट्स बैंक के 19,000 करोड़ से ऊपर के थे 2021 में, 20,000 करोड़ को पार कर गए और यहां पर 25,000 करोड़ को पार कर गए 2023 में। प्रॉफिट 72 करोड़, 17 करोड़ और 2023 में 256 करोड़ का इनका प्रॉफिट था। तो एज सच financials में कोई गड़बड़ नहीं है, एनपीए भी मैंने आपको बता दिया। बट अब एक प्रॉब्लम वाली बात क्या है कि इनका जो कस्टमर बेस है वो ज्यादातर कस्टमर बेस तमिलनाडु, कर्नाटका, महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल से है। तो इनका फोकस जो है, ऑल दो 22 स्टेट्स के अंदर ये कंपनी प्रेजेंट है, ये बैंक प्रेजेंट है, बट इनका मेजर फोकस इन चार स्टेट्स के अंदर है। तो यहां पर अगर कुछ पॉलिटिकल चीजें डिस्टर्ब होती हैं और मतलब बहुत सारे और भी फैक्टर्स हैं, आप सोशियो इकोनॉमिक बहुत सारे फैक्टर्स कंसीडर कर सकते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आ सकता है, क्योंकि कस्टमर बेस बहुत सेंट्रिक है, पूरा फैला हुआ नहीं है, डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। इनका एक डिस्प्यूट चल रहा है बैंक ऑफ महाराष्ट्र के साथ 100 करोड़ प्लस इंटरेस्ट का, बट 100 करोड़ रुपए बैंक के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, बट ऑल दो मुझे पॉइंट दिखा तो मुझे लगा आपको बताना चाहिए। अब ये सारी चीजें अगर आपको समझ आ गई तो अब आपको समझना है कि इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं। लिस्टिंग डेट है सेवन्थ फरवरी से नाइन्थ फरवरी तक। मैंने बोला आप नाइन्थ फरवरी को आराम से सोच के डिसीजन लेके आप सब्सक्रिप्शन स्टेटस देख के फिर अप्लाई कीजिएगा इस IPO के लिए। ऑल्दो अगर आपको सब्सक्रिप्शन स्टेटस दिख रहा हो उस वक्त की बहुत ज्यादा जा रहा है तो आप चाहे तो रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई कर रहे हैं तो एक ही लॉट से कर सकते हैं। अगर आपका बजट 2 लाख से ऊपर का है तो आप एचएनआई कैटेगरी को भी चूज कर सकते हो। पॉइंट नंबर 2, अगर आप सिर्फ रिटेल कैटेगरी के अंदर एक लॉट से अप्लाई करने वाले हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि हमें अलॉटमेंट मिलता ही नहीं है, तो उसके लिए आपको घर में अलग-अलग Demat Account से अप्लाई करना चाहिए, तो आपके अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं। कई लोग कमेंट करते हैं कि मैंने अप्लाई किया था मुझे मिला ही नहीं, क्योंकि आपने सिर्फ एक ही Demat Account से अप्लाई किया था। तो अपने फैमिली के अलग-अलग मेंबर्स के Demat Account आप खुलवा सकते हैं। आपको Demat Account खुलवाने का लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा इसी वीडियो के। इनफैक्ट आप रेफर एंड अर्न करके भी पैसे कमा सकते हैं। कंपनीज इस वक्त अच्छा ऑफर दे रही हैं, तो आप रेफर अर्न पे कितना अमाउंट दे रही है वो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में जाके चेक कर सकते हैं। सो प्राइस रेंज क्या है? प्राइस रेंज है 393 से लेके 414। अब अपर बैंड को ही आप देखेंगे 414। अगर हम यहाँ पर देखें लॉट साइज है 36 का, लोअर प्राइस बैंड के अकॉर्डिंग 393 के अकॉर्डिंग आपकी इन्वेस्टमेंट लगेगी 14,148 की, बट अपर प्राइस बैंड के अकॉर्डिंग आपकी इन्वेस्टमेंट लगेगी 14,904 की। लगभग 15,000 रुपए आपके लग रहे हैं और आपको यही कंसीडर करना पड़ेगा क्योंकि सब्सक्रिप्शन मैंने बोला रिटेल में तो ऑलरेडी आ ही चुका है, तो ओवर सब्सक्रिप्शन जाने के चांसेस है 9 तक। इन्वेस्टमेंट आपको समझ आ गया 15,000 की होगी, इशू साइज आपको समझ आ गया 570 करोड़ का होगा। तो आपको इसमें जो अलॉटमेंट मिलेगा वो मिलेगा आपको ट्वेल्थ फरवरी को, 12 तारीख को आपको अलॉटमेंट मिल जाएगा। जिन लोगों को अलॉटमेंट नहीं मिला उनको रिफंड आ जाएगा 13 तारीख को, और जिन लोगों को अलॉटमेंट मिल गया उनका थर्टींथ को ही 13 फरवरी को आपके Demat Account में शेयर्स आ जाएंगे। अच्छा, लिस्टिंग होगी इसकी फोर्टीन फरवरी को, मतलब वैलेंटाइंस डे पर लिस्टिंग होने वाली है इस IPO की। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि जो दो नए IPOs आ चुके हैं मार्केट में उनके ऊपर भी वीडियोस बनाई जाए, सो आप लिख दीजिएगा कमेंट में we want more videos on IPO, तो हमें पता लग जाएगा आपको IPO के ऊपर वीडियो चाहिए, and then we will try to create more videos for you. तो दो जो और IPOs हैं उन्हें भी हम कवर कर पाएंगे। इसके साथ साथ आप इस वीडियो को प्यार देने के लिए लाइक कर सकते हैं, शेयर कर दीजिएगा बिना बोले ही, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, अभी इस चैनल पे ना बहुत पावरफुल वीडियोस आने वाली हैं, आपको जो चीज़ें सीखने को मिल रही है ना, आप प्लीज़ उनकी वैल्यू कीजिए। मैं देख रहा हूँ आप लोग जो देख रहे हैं वो बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स कर रहे हैं, बट क्योंकि वीडियोस लेंदी होती हैं, देखिए मैं कोई एजुकेशनल कंटेंट बनाता हूँ, एंटरटेनिंग कंटेंट नहीं बनाता, तो कोई कॉमेडी नहीं हो रही है इस चैनल पे, आपको serious content, serious education free of cost सीखने को मिल रही है। सो मैं आपसे बस यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं तो उन्हें शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। हमने जो मैथमेटिक्स ऑफ Stock Market और वो वॉरेन बफे की ऑप्शन trading स्ट्रैटेजी के ऊपर जो वीडियोस बनाई है, अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन और एंड स्क्रीन पर लिंक मिल जाएगा, उन्हें जाके देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियोस हैं और आपके काम जरूर आएंगी। So we will see you in the next video. Till that time, you go self made and जय हिंद।